Hello everyone, welcome to my channel Ayurvedic Aushadhi. आज मेरी दवाई का टॉपिक है TB यानी tuberculosis, जिसे तपेदिक या क्षय रोग भी बोलते हैं। यह एक संक्रामक रोग है। TB कई प्रकार की होती है, जैसे फेफड़ों की, हड्डियों की, पाचन तंत्र की और किडनी की। TB के लक्षणों में बुखार, खांसी के साथ खून आना, पेट दर्द, खाना खाते ही उल्टी आना और पीठ में अकड़न आदि होना है। जो दवाई आज मैं आपको बताऊंगी वो हर तरह की TB में कारगर है। दवाई इस प्रकार है। खाने वाला कपूर 48 ग्राम, सत अजवाइन 24 ग्राम, सत पुदीना 24 ग्राम, छोटी इलायची का तेल 24 ग्राम, जायफल का तेल 12 ग्राम और लौंग का तेल 12 ग्राम। सबको मिक्स कर कांच की शीशी में भरकर धूप में रख दें। जब ये पिघल जाएंगी तो एक लिक्विड फॉर्म में आ जाएंगी। दिन में चार बार आधा आधा कप पानी में दो दो बूंद डालकर पिएं। किसी भी तरह की TB हो ठीक हो जाएगी। ये दवाइयाँ आपको किसी भी पंसारी की दुकान या किसी भी जनरल स्टोर से मिल जाएंगी। TB के मरीज को खाने में अंडा, पनीर, दूध, केला, गेहूं, खिचड़ी, फ्रूट्स, नट्स आदि का प्रयोग करना चाहिए। जैतून के तेल का भी प्रयोग करें। TB में तली भुनी चीज़ें, चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक, शराब और बीड़ी या सिगरेट न पिएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.